Welcome back. मग कसे आहे आपली टकाटक आर्मी, नीचे जरूर कमेंट कर सकते हो। और आज की इस वीडियो में जो आपके कमेंट्स आ रहे थे कि Moto Edge 40 कहाँ पे है, हाँ गाइज हमने सेकंड सेल में फ्लिपकार्ट से बाई कर लिया है। और आपके सबसे ज्यादा कमेंट्स आ रहे थे कि इसके बैटरी के रिगार्डिंग, तो मैंने बैटरी भी टेस्ट कर लिया है। और गाइज मैं यही बोल सकता हूँ आपको कि प्लीज यार वेट कर लो, थर्टी थाउजेंड इस फोन के ऊपर अभी मत लगाना, क्योंकि यार इसके बहुत सारे आपको यूट्यूब पे रिव्यू वीडियोस मिल जाएंगे आने वाले कुछ टाइम पे। जो भी लोग परचेस करके खुद रिव्यू कर रहे हैं ना, तो यार वो भी आपको देखने चाहिए। थोड़ा सा वेट कर लेना, क्योंकि ऐसे बहुत सारी चीजें इस फोन के बारे में आपको पता होनी चाहिए। और दो तीन चीजें तो बहुत ज्यादा खतरनाक है, जैसे कि बैटरी लाइफ मैं बताऊंगा आगे। बट यार यहाँ पे मैं यही बोल सकता हूँ कि एट the end आपको सोच समझ के डिसीजन लेना पड़ेगा इस फोन के रिगार्डिंग। तो आपका सबसे ज्यादा क्वेश्चन आ रहा था कि इस फोन की बैटरी लाइफ कैसी है, और मेरा काम है यहाँ से ही वीडियो को स्टार्ट करना। बट आपका काम है, अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो यार फटाफट सब्सक्राइब कर दो, क्योंकि आपके रिक्वेस्ट के ऊपर मैं काम करता हूं तो मेरा भी रिक्वेस्ट आपको सुनना पड़ेगा। तो फोन हाथ में आने के बाद मेरा सबसे पहला काम था कि बैटरी को टेस्ट करना। चार हजार चार सौ एम एच की बैटरी देखने मिलती है। फोन को मैंने हंड्रेड परसेंट चार्ज किया और उसके बाद मैंने फोन को यूज किया और मैंने देखा फोन लगभग दो से तीन परसेंट पे आया था। तो इसके डिफॉल्ट बैटरी यूजेस में गया तो ऑन स्क्रीन दिखा रहा है नौ घंटे के आसपास और दिखा रहा है पांच घंटा मैंने यूट्यूब यूज किया। तो ये Battery Test मुझे कुछ गड़बड़ लग रहा था, इसके वजह से मैं गया इसके डिजिटल वेलबींग पे और वहां पे जाके देखा कि मैंने तो यूट्यूब पांच घंटा यूज किया ही नहीं। लिटरली बोल रहा हूँ गाइस, यहाँ पे इसका जो बाय डिफॉल्ट बैटरी यूजेस है ये बैटरी यूजेस गलत दिखाता है, ये चीज मुझे नोटिस हुई। उसके बाद मैंने डिजिटल वेलबींग से जितना डेटा निकाला कि हंड्रेड परसेंट यूज करने से पहले जो भी मैंने फोन को यूज किया था वो सब मैंने माइनस कर दिया, लगभग सिक्सटी टू मिनट्स का ऑन स्क्रीन था। तो सब कुछ डिजिटल वेलबींग से डेटा निकालने के बाद गाइस मुझे ऑन स्क्रीन लगभग फोर आवर फोर्टी फाइव मिनट्स मिला है। वो भी व्हाट्सएप मैंने दो घंटे के आसपास यूज किया था, यूट्यूब एक घंटे के आसपास यूज किया था, बाकी इंस्टाग्राम ट्विटर ही यूज किया था। और फोन को मैंने फिफ्टी परसेंट ब्राइटनेस पे रखा था, डार्क मोड को भी मैंने इनेबल किया था और मैंने वन ट्वेंटी हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट यूज किया था, ना कि वन फोर्टी फोर हर्ट्ज। उसके बाद तो और कम मिल जाता। तो गाइस मेरे हिसाब से जो मेरे यूजेस है नॉर्मल यूजेस थे, नो गेमिंग, तो उसी हिसाब से बैटरी लाइफ मुझे एवरेज से भी बिलो देखने को मिल रही है। तो हाँ मानता हूँ और मुझे टेस्ट करना पड़ेगा और एक वीक के बाद बैटरी इंप्रूव हो सकता है, बट इतना ज्यादा भी नहीं होगा। तो मेरे हिसाब से चार से लेके पांच घंटे के बीच में ऑन स्क्रीन मिलेगा जब आप फोन को नॉर्मली यूज कर रहे हो, इससे ज्यादा नहीं मिलने वाला है, चाहे आप कुछ भी करो। हाँ आप वीडियो ज्यादा वगैरह देखते हो तो शायद हो सकता है ज्यादा मिले, बट आप नॉर्मली फोन को डेटा के साथ यूज करते हो तो भाई पांच घंटे के ऊपर मिलना बहुत ज्यादा मुश्किल है। हाँ सिक्सटी एट वैट का फास्ट चार्जर आता है, लगभग फोन को फिफ्टी टू फिफ्टी फोर मिनट्स के बीच में फुल चार्ज कर लेता है, तो फास्ट चार्जिंग यहाँ पे मिल जाती है। और उसके साथ पंद्रह वैट की वायरलेस चार्जिंग भी देखने मिलती है, जो अच्छी चीज है। उसके बाद मैंने जैसे ही फोन को हाथ में पकड़ा तो बहुत ज्यादा लाइट वेट फील हो रहा था, वन सेवेंटी वन ग्राम के आसपास वेट देखने मिलता है।
बहुत ही ज्यादा लाइट वेट है, पतला फोन है, स्लिम है। यहाँ पे यार वन हैंड से कोई दिक्कत नहीं होती, बट दिक्कत होती है गाइस डिस्प्ले के ऊपर इतने ज्यादा स्क्रैचेस आते हैं और इतने फास्ट आते हैं कि आपको समझ में ही नहीं आएगा। जस्ट अनबॉक्स करके मैंने अनटूटू वगैरह रन किए थे, लगभग 10 से 15 मिनट में फोन के ऊपर स्क्रैचेस आना स्टार्ट हो गए। तो यार आपको ना बहुत केयरफुली फोन को यूज करना पड़ेगा स्टार्टिंग में, क्योंकि कोई भी स्क्रीन प्रोटेक्टर अप्लाइड नहीं आता इसके ऊपर, क्योंकि यार लोकल मार्केट में इतने फास्ट स्क्रीन प्रोटेक्टर अवेलेबल नहीं होते कर्व डिस्प्ले के लिए। तो ये बहुत बड़ी समस्या है। और इस डिस्प्ले के ऊपर कौन सा प्रोटेक्शन है कुछ भी मेंशन नहीं है, तो बहुत ही फास्ट इसके डिस्प्ले के ऊपर स्क्रैचेस आते हैं, ये चीज आपको पता होनी चाहिए। बाकी यार बैक पैनल आपको प्लास्टिक का देखने को मिलता है, बट बहुत अच्छा प्लास्टिक यहाँ पे यूज किया है, कोई भी फिंगर के वगैरह निशान नहीं आते और ग्लास जैसा ही फील आता है। बाकी जो साइड फ्रेम है ये आपको पूरी की पूरी मेटल की देखने को मिलती है, क्योंकि इसके ऊपर बैंड के निशान भी है, तो ये बहुत सही है। बाकी यार डिजाइन ओवरऑल अच्छा है, बट यहाँ पे दिक्कत है डिस्प्ले स्क्रैचेस फास्ट गेन करता है, चीज आपको पता होनी चाहिए। बाकी यार सिम स्लॉट देखा तो एक सिम फिजिकल सपोर्ट करता है और एक ई सिम सपोर्ट करता है, ये चीज भी आपको पता होनी चाहिए। उसके बाद मैंने देखा डिस्प्ले, तो आपको six one double five inch full H D P OLED display देखने को मिलता है और मैक्स 144 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट के साथ आता है। बट यार यहाँ पे मैंने 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट के साथ यूज कर रहा हूँ। बाकी जितना मैंने इंडोर देखा तो इंडोर में गाइस लगभग 620 प्लस नीट्स के आसपास आपको ब्राइटनेस देखने को मिल जाता है और आप आउटडोर में यूज कर रहे हो डायरेक्ट सनलाइट में कोई दिक्कत नहीं होती, डिस्प्ले टकाटक विजिबल होता है। बाकी जितना मैंने 4K HDR videos देखे यूट्यूब पे कोई दिक्कत नहीं है, स्मूथ प्लेबैक देखने को मिलता है। और यहाँ पे जितना मैंने नोटिस किया वीडियो की क्वालिटी वगैरह आपको टकाटक मस्त देखने को मिलती है, यहाँ पे कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। बाकी नेटफ्लिक्स पे मैंने एचडीआर वीडियो का सपोर्ट देखा तो नहीं है, बट एचडी वीडियो का सपोर्ट है, एचडी में आप वीडियो स्ट्रीम कर सकते हैं नेटफ्लिक्स और अमेजॉन पे। और यहाँ पे कर्व होने की वजह से और भी गाइस डिस्प्ले प्रीमियम फील होता है और यहाँ पे बेजल्स भी बहुत कम ना के बराबर देखने मिलते हैं। तो डिस्प्ले एमोलेड है तो आपको इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट देखने को मिलता है। आप ऑलवेज ऑन डिस्प्ले से जा रहे हो तो स्पीड थोड़ा सा आपको स्लो देखने को मिल जाएगा, बट आप लॉक स्क्रीन से जा रहे हो तो फास्ट स्पीड देखने को मिलता है। बाकी ड्यूल स्टेरियो स्पीकर के साथ आता है और इसका भी आउटपुट मुझे बहुत सही लगा।
Always to love what I'm doing. Never give up, never, never looking back. I'ma keep myself on track, keep my head up, staying strong. Always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts.
But guys यहाँ पे मुझे दिक्कत देखने को मिली इसके वाइब्रेशन मोटर में, एवरेज ही देखने को मिलती है, मैं तो यही बोलूंगा, क्योंकि यार 30,000 इस फोन के लिए मैं दे रहा हूँ तो यार टक टक फील आना चाहिए, जो आता नहीं है, थोड़ा सा स्प्रिंगी टाइप फील आता है, जैसे कि लावाग्नि 2 में टक टक फील होता है ना, वो फील नहीं आता यार इसके अंदर। तो ये चीज एक नोटिस हुई। बाकी फोर जी प्लस का टकाटक सपोर्ट देखने को मिलता है और फोर्टीन फाइव जी के बैंड्स देखने को मिलते हैं, तो नेटवर्क कनेक्टिविटी के रिगार्डिंग कोई इशू नहीं है। बाकी कॉल क्वालिटी भी मस्त देखने मिलती है और प्रॉक्सिमिटी सेंसर भी काफी अच्छे से यहाँ पे काम कर लेता है, यहाँ पे उसका भी कोई इशू नहीं है। उसके बाद में आया परफॉर्मेंस में, तो परफॉर्मेंस में भी मुझे कुछ गड़बड़ देखने को मिली, जैसे कि इसके अंदर आपको डायमेंसिटी का eight zero टू जीरो देखने को मिलता है। जब आप नॉर्मल टेम्परेचर में इस फोन को यूज करते हो तो परफॉर्मेंस में आपको अप डाउन देखने को मिल सकते हैं। कैसे मैंने अंटूटू को रन किया था नॉर्मल टेम्परेचर पे लगभग थ्री लाख एटी फोर थाउजेंड के आसपास आ रहा था। उसके बाद मैंने फोन को रख दिया फ्रिज में। फ्रिज में रखने के बाद फोन का लगभग अंटूटू मुझे सिक्स से लेके सेवन लाख के बीच में देखने को मिला, मतलब इतना जंप। अब महाराष्ट्र में टेम्परेचर थोड़ा ज्यादा रहता है, बट हाँ हाई टेम्परेचर में दिक्कत होती है। उसके बाद सीपीयू थ्रोटलिंग के लिए फिर से फोन को मैंने फ्रिज में रखा, लगभग सेवेंटी फोर परसेंट का परफॉर्मेंस दे रहा था और एवरेज जेएफएस स्कोर टू लाख टेन थाउजेंड के आसपास देखने को मिल रहे थे। ग्राफ थोड़ा सा कॉम्बिनेशन था येलो और ग्रीन का। तो हाँ यार यहाँ पे थोड़ा सा भी फोन हीट होता है तो परफॉर्मेंस ड्रॉप कर लेता है, ये चीजें नोटिस हुई। बाकी यूएफएस स्टोरेज थ्री पॉइंट वन देखने को मिलता है, तो इस हिसाब से आपको रीड राइट स्पीड भी देखने को मिल जाता है। बट मैंने देखा कि प्रोसेसर के साथ सॉफ्टवेयर कितना ऑप्टिमाइज है, को नियर टू स्टॉक एंड्रॉइड देखने को मिलता है, एंड्रॉइड तेरह के साथ आता है और यहाँ पे यार क्लीन फील होता है, बिल्कुल एड्स वगैरह देखने को नहीं मिलते। बाकी एक दो ब्लोटवेयर ही देखने को मिले थे फेसबुक वगैरह, बट उनको आप इजीली अनइंस्टॉल कर सकते हैं। तो यूआई क्लीन फील होता है और जो 144 या 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट है अच्छे से यहाँ पे हैंडल कर लेता है। बाकी यूट्यूब पे, इंस्टाग्राम पे, ट्विटर पे मैंने देखा कि 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट बहुत सही से यहाँ पे काम कर रहा है।
यूआई के अंदर अभी भी एनिमेशन में कुछ ग्लिचेस देखने मिलते हैं, जैसे कि ऐप ड्रॉवर में हो आप कुछ ऐप ऐसे आप ओपन किया फिर बैक आ गए, देख लिया, ऐसा कुछ एक ग्लिच आता है यार। अब इंस्टाग्राम पे भी कर रहा हूँ ना, तो यहाँ पे देख सकते हो ऐसा कुछ ग्लिच देखने को मिलता है, इसको फिक्स करना चाहिए यार।
बाकी मैंने कुछ चीज़ें नोटिस की है बहुत टाइम से कि मोटोरोला का जो अपडेट हिस्ट्री है ये बहुत ज़्यादा स्लो है, ये आपको पता होनी चाहिए। इनके फ्लैगशिप फोन में भी बहुत ज़्यादा लेट अपडेट्स आते हैं, ये चीज़ पता होनी चाहिए। बाकी यार टू इयर्स के मेजर अपडेट देखने को मिल जाएंगे, थ्री इयर्स की सिक्योरिटी पैचेस भी देखने को मिल जाएंगे। बाकी मैंने चेक किया कि इस प्रोसेसर के साथ गेमिंग कैसे ऑप्टिमाइज है, तो बीजीएमआई मैंने ट्राई किया था, स्मूथ प्लस एक्सट्रीम देखने को मिलता है और एचडीआर में ओनली अल्ट्रा मतलब फोर्टी एफपीएस देखने को मिलता है। तो स्मूथ में जो सिक्सटी एफपीएस है, इनिशियली मैंने टीडीएम मैचेस वगैरह खेल के देखे तो यहाँ पे कोई दिक्कत नहीं है, सिक्सटी एफपीएस अच्छे से मेंटेन करके रख रहा है। फिर भी मेरे बहुत सारे गेमिंग वीडियोस आएंगे इस फोन के साथ अदर फोन के साथ कंपेयर करके, तो उस वीडियो का थोड़ा सा वेट कर लेना। ओवरऑल जो नॉर्मल परफॉर्मेंस है ना, यहाँ पे कोई दिक्कत नहीं है, बट आप हेवी कुछ ऐप्स वगैरह रन करते हो तो वहां पे थोड़ा सा आपको परफॉर्मेंस में ड्रॉप मिल सकता है। उसके बाद यार मेरी मेन प्रायोरिटी थी चेक करना इसका कैमरा, क्योंकि मेन कैमरा 50 मेगापिक्सल विद ओआईएस देखने को मिलता है, उसके साथ तेरह मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड और सेल्फी आपको बत्तीस मेगापिक्सल की देखने को मिलती है। बाकी यार यहाँ पे आउटपुट आप देख सकते हो। बाकी नॉर्मल शॉट से फोटो लेते हो तो कलर्स, डिटेल, डायनामिक रेंज सही देखने को मिलती है। ह्यूमन सब्जेक्ट की बात करें डायनामिक रेंज सही है, बट कलर साइंस बहुत अजीब देखने को मिलता है। और अल्ट्रा वाइड भी ट्राई किया, वही सेम दिक्कत है, बस सॉफ्टनेस भी थोड़ी सी ज़्यादा देखने को मिलती है। पोर्ट्रेट मोड में आपको 24 एम एम का मोड देखने को मिलता है, इसमें बिल्कुल एज डिडक्शन सही देखने को नहीं मिलता और कलर साइंस तो बहुत बेकार आता है। 35 एम एम से लेते हो यहाँ पे भी वही सेम दिक्कत है, और 55 एम एम से तो लेने लायक भी फ़ोटो नहीं आते हैं, बैकग्राउंड लाइट वगैरह मैनेज नहीं होती। बाकी सेल्फी की बात करें, सेल्फी मस्त लेता है, सेल्फी में डिटेल वगैरह एज डिडक्शन वगैरह पोर्ट्रेट में सही आता है। बाकी 50 मेगापिक्सल ट्राई किया तो डिटेल्स आपको ज़्यादा देखने को मिलती है, यहाँ पे कोई दिक्कत नहीं।
सैंपल है गाइज फोर के थर्टी एफ बाकी वीडियो स्टेबलाइजेशन वगैरह आप चेक कर सकते हो, कलर शिफ्टिंग वगैरह सब कुछ अच्छे से यहाँ पे देख लेना। ये सैंपल है guys ten eighty P sixty F P S video stabilization. यहाँ पे यार आप वॉइस क्वालिटी वगैरह चेक कर सकते हो और आप कमेंट करके भी बता सकते हो।
उसके साथ और एक पॉइंट देखने को मिलता है जो है कि आई पी सिक्सटी एट की रेटिंग देखने को मिल जाती है, मतलब आप 30 मिनट्स तक फोन को पानी में भी यूज कर सकते हैं, डुबाना मत पानी के अंदर, ठीक है। सो फाइनल कंक्लूजन कि इस फोन को बाई करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए, मेरे हिसाब से आप 30,000 इस फोन को दे रहे हो ना, तो ये फोन उनको टारगेट करता है जिनको एक क्लीन यूआई चाहिए, जिनको कंटेंट वॉचिंग के लिए फोन चाहिए, जिनको एक गुड लुकिंग फोन चाहिए, उनको ये फोन टारगेट करता है। बाकी आप गेमर वगैरह हो तो आपको इस फोन से दूर रहना चाहिए। और सबसे बड़ा मुझे ड्रॉबैक लग रहा है इस फोन का वो है कि बैटरी लाइफ। आप सिटी में वगैरह रहते हो तो बैटरी लाइफ की आपको दिक्कत नहीं होगी, बट आप गाँव में वगैरह रहते हो तो गाँव में एक तो लाइट का ही प्रॉब्लम होता है, ऊपर से इस फोन के साथ बैटरी की दिक्कत आपको हो सकती है। बाकी यार आपको और सोच समझ कर इस फोन को बाय करना चाहिए और, और भी आपको यूट्यूब पे वीडियोस देखनी चाहिए, क्योंकि अभी धीरे धीरे बहुत सारे लोगों को ये फोन मिल रहा है फ्लिपकार्ट से जिन्होंने ऑर्डर किया था, तो उनकी भी वीडियोस आपको देखनी चाहिए। बाकी सब कुछ तो वीडियो में मैंने क्लियर कट करके बताया है, उसको थोड़ा एनालाइज कर लेना, उसके बाद आप एक डिसीजन ले सकते हो। बाकी गाइस ऐसी स्ट्रेट फॉरवर्ड आपको वीडियो चाहिए कौन कौन सी, नीचे जरूर कमेंट कर सकते हो। आपका कोई भी सजेशन फीडबैक हो वो भी जरूर कमेंट कर लेना। और ऐसी हॉनेस्ट वीडियो देखनी है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब आप कर सकते हो। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद दोस्तों।